नमस्कार दोस्तो बीवपी ब्लोग 24 में आपका स्वागत है दोस्तो मैं विजब मुवार फिर से आपके लिए नहीं चीज लेके आ रहा हूँ दोस्तो ये हिंदुस्तान के मसूर तबला वादक और धोलक भी बजाते हैं तबला इनका मेन सब्जक्ट है दोस्तो और ये किसी तारीफ और तारूफ के आप जान सकते हो दोस्तो कुछ सबक ये हमारे लिए बताएंगे कोई अगर बच्चा सीखना चाहता है तो वो बेसिक कैसे स्टार्ट करें तो उस्ताजों के सानेद्यम है और उस्ताजों के हाथों की जादू ये अभी अपने जादू से छटा विखेरेंगे और दोस्तो उस्ताज की कुछ जुबानी उस्ताज बच्चों के लिए कुछ कहना चाहते हैं हाँ नमस्कार सभी को थोड़ा मैं यही कहना चाहता हूं जो भी संगीत में आना चाहते हैं संगीत बहुत अच्छी चीज़ है माइंड के लिए भी सोल के लिए भी बहुत अच्छा सब्जेक्ट है यह जब हम आप लोग रियास करते हैं तो हमारा ध्यान और कहीं नहीं होता है जब भी हम प्रैक्टिस करते हैं सिर्फ ध्यान उसी चीज़ में होता है जैसे आदमी मेडिटेशन करता है तो ध्यान सिर्फ कि लिए एक हमारा ध्यान हमारे टर्टिस को प्रैक्टिस कर रहे हैं तो यह एक तरह की संगीत avihand про diese सब्सक्राइब दो इसमें दो तीन चीजे परधान होती है शल्ला यह देखिए दूसरा इसको बोलते हैं था पाकी तो यह दो चीजे परधान है इसका पहला लेटन कर दो कर दो कर दो तो दीरे-दीरे सब लोग प्रैक्टिस करें पहला चल्ला मारना है इस वाले हाथ के साथ लेफ्ट हैंड के साथ चल्ला दिखाई है यह तरीका चल्ला पहले इतना भी आ जाएगा तो हाथ थोड़ा सा चलने लगेगा एक बाएं के साथ पहले इसके लेफ्ट वाले के साथ स्टार्ट करें बाद में इसमें एक और वीट हो जाएगी नमस्कार बहुत बहुत धन्यवाद आपका उस्ताज एक सबक हम होर लेंगे क्योंकि ये वीडियो हम अन एडिटेट डालते हैं दोस्तों हम जो है वीडियो एडिट करके नहीं डालते हैं नैचरल जो है वो आप तक पहुँचाने का प्रियास रहता है तो उस्ताज बड़ी महरवानी होगी आपकी कि बच्चों को एक आप कुछ तिर्गिट जो भी आपके पास है तो बच्चे तयार होंगे और कुछ सीखेंगे एक बेसिक तिर्गिट है लेसन वैसे तो तबले का बोल है वो लेकिन आप अगर भात चलाना चाते हैं तो वो कर सकते हैं उस्ताज ये परविन सेठी जी है इनको निकने महन का गोलु जी कई सालों से ये संगीत में लगे हुए हैं मेरे ख्याल से 24-25 साल से संगीत की जर्नी है इनकी और अच्छे-च्छे इनोंने काम किये हैं तो दोस्तों ये सुनिये उस्ताज के धोलक के थाफ दूसरा लेसन है इसको हम बोलते हैं दोनों हाथ से मारेंगे तो धा होती है ये एक हाथ से मारेंगे इसको ना बोलते है और ये हाथ म्यूट करके दोनों मारेंगे ऐसे इसको ता बोलते हैं तो धा धा तीर कीट अब तीर क का यह मूट लेफ्ट पे मूट का तीर कीट वापिस यहां दा दा तीर कीट दा दा तीर कीट दा दा यह भी बहुत अच्छा लेटन है तिरिकिट के लिए तियार करने के लिए दा दा फिर इसको इसका साइकल बीट का साइकल बढ़ा भी सकते हैं दा दा तीर कीट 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 तो अभी के लिए बेसिक लेसन दो मैंने आपको दिये विजे भीया की रिक्वेस्ट पर तो सब लोग रियास करें बहुत अच्छे से सवंगीद बहुत अच्छा सब्जेक्ट है करते रहें बहुत बहुत धन्यवाद उस्ताज आपका दोस्तों बीपी ब्लोग 24 में आपका स स्वागत करता रहूंगा आप चैनल को सब्सक्राइब करें व्यूप्स बढ़ाएं शेयर करें आप बहुत बहुत धन्यवाद आपका